आज के इस लेक्चर में हम लोग डिटेल्स में डिस्कस करेंगे atmospheric window. तो आज का टॉपिक है हमारा atmospheric window. ये टॉपिक बहुत ही इंटरेस्टेड होने वाली है और बहुत ही इम्पोर्टेंट टॉपिक है। जब हम लोग remote sensing, photogrammetric and remote sensing की बात करते हैं तो उसमें atmospheric window बहुत ही इम्पोर्टेंट हो जाता है। तो atmospheric window क्या है, इसके बारे में हम लोग डिटेल्स में इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। ये बहुत ही इंटरेस्टेड टॉपिक है और हमारे सराउंडिंग की ये बहुत ही इम्पोर्टेंट पार्ट है atmospheric window, जिससे कि हम लोग डे, डेली लाइफ में जो डेली यूज करते हैं atmospheric window से ही अपना विटामिन डी यूज कर पाते हैं। तो atmospheric window के बारे में हम लोग डिटेल्स में इस लेक्चर में डिस्कस करेंगे। तो हमने लास्ट लेक्चर में बहुत सारा remote sensing system and remote sensing process का लेक्चर के बारे में डिस्कस कर दिया है। तो आपने नहीं देखा अभी तक तो लिंक आइकॉन पे दिया हुआ है, आप जा कर के देख सकते हो। तो एक बार फिर से हम लोग रिवाइज कर लेते हैं कि remote sensing क्या होता है। Remote sensing एक ऐसा आर्ट्स या साइंस है जिससे हम किसी भी बॉडी को विदाउट फिजिकल कांटेक्ट में गए और उसके बारे में डाटा कलेक्ट कर लेते हैं, इंफॉर्मेशन को कलेक्ट कर लेते हैं। तो इसी को हम लोग बोलते हैं remote sensing. तो चलिए स्टार्ट करते हैं कि atmospheric window क्या होता है। सबसे पहले हम लोग जानेंगे कि एटमॉस्फेयर क्या होता है, इसके बाद तब फिर हम लोग atmospheric window के बारे में डिस्कस करेंगे। तो हमारे सराउंडिंग में एयर, गैस, फॉग की एक लेयर होती है जिसे एटमॉस्फेयर कहते हैं। जैसे अभी हम यहाँ पर बैठे हैं तो यहाँ पर हवा का महसूस हो रहा है, हम लोग फील कर रहे हैं कि इस एरिया में एयर है और यहाँ पर एयर नहीं है। तो हमें फीलिंग हो रहा है कि हवा चल रही है या नहीं चल रही है, तो इसी को हम लोग क्या बोलते हैं, एटमॉस्फेयर। हमारे सराउंडिंग में जितनी भी एयर है, गैस है, फॉग है, तो उसका एक लेयर होता है जिसे हम लोग एटमॉस्फेयर कहते हैं। हमारे सराउंडिंग में एयर के अलावा छोटा-छोटा डस्ट पार्टिकल्स, जैसे सस्पेंडेड पार्टिकल बोल सकते हैं, ड्रॉपलेट्स बोल सकते हैं, जो इंसिडेंट electromagnetic radiation को अर्थ सरफेस पर आने से रोकता है। तो डस्ट पार्टिकल जो होता है वो सस्पेंडेड पार्टिकल। अब ड्रॉपलेट्स जो बात की हम लोग, ड्रॉपलेट्स क्या होता है कि जैसे यहाँ पर रिवर है और यहाँ से सनलाइट इस पे आ रहा है, तो ये क्या होगा, इवेपोरेशन होगा, वेपोरेट करेगा, तो वेपराइजेशन हो करके अर्थ सरफेस में जा करके, अर्थ सरफेस से वेपर हो करके जो सराउंडिंग में जाता है, तो ये फिर वेपर से क्या होता है, ड्रॉपलेट बन जाता है। तो इसीलिए हम लोग यहाँ पर डिस्कस किए कि हमारे सराउंडिंग में एयर के अलावा छोटा-छोटा डस्ट पार्टिकल, ड्रॉपलेट्स होता है जो इंसिडेंट electromagnetic radiation को अर्थ सरफेस पे आने से रोकता है। तो इंसिडेंट electromagnetic radiation कहाँ से आता है? सनलाइट से आता है। तो सनलाइट जो है हमारा, सनलाइट से जब electromagnetic radiation earth surface पे आता है तो सराउंडिंग में जो एटमॉस्फेयर है इससे होकर के आता है। तो इसमें क्या होता है कि कुछ रेज हमारे अर्थ सरफेस पे नहीं आ पाता है। किसके कारण? जो ड्रॉपलेट्स होता है, डस्ट पार्टिकल्स होता है, एयर गैस होता है, फोग होता है, उसी के कारण यहाँ अर्थ सरफेस पे नहीं आ पाता है। और कुछ पार्टिकल क्या होता है कि अर्थ सरफेस पे किसी न किसी वे से पास करके वो अर्थ सरफेस पे आ जाता है, जो कि एटमॉस्फेयर में विंडो का काम करता है। जैसे अभी हम लोग फिगर में डिस्कस करेंगे कि कुछ जैसे ये एटमॉस्फेयर है और यहाँ से सनलाइट से electromagnetic radiation earth surface पे आ रहा है, तो कुछ पार्टिकल का स्कैटरिंग हो जाता है, कुछ का एब्जॉर्प्शन हो जाता है और कुछ ही पार्टिकल हमारा अर्थ सरफेस पे आ पाता है। तो जो पार्टिकल एटमॉस्फेयर से होकर के अर्थ सरफेस पे आ जाता है, हमारे पास आ जाता है, तो उसी को हम लोग क्या बोलते हैं, वो एक कैसे आता है कि एक एटमॉस्फेयर में भी एक विंडो के तरह काम करता है, जिससे कि ये इंसिडेंट electromagnetic radiation जो आता है, इलेक्ट्रोमैग्नेटिक एनर्जी जो अर्थ सरफेस पे आता है, इसी को हम लोग विंडो के तरह देखते हैं और ये atmospheric window के तरह काम करता है। तो atmospheric window क्या है वो हम लोग देख लिए अब atmospheric window के बारे में कि atmospheric window कैसे वर्क करता है एटमॉस्फेयर में। तो जो भी अर्थ सरफेस पे सनलाइट से electromagnetic energy earth surface पे आता है तो वो एटमॉस्फेयर से होकर के आता है। तो कुछ पार्टिकल रहता है जो सस्पेंडेड पार्टिकल या गैसियस पार्ट गैस रहता है एंड जो ड्रॉपलेट्स रहता है, तो उसके कारण सारा इलेक्ट्रोमैग्नेटिक एनर्जी, जितना भी इलेक्ट्रोमैग्नेटिक एनर्जी है वो पूरा पूरी अर्थ सरफेस पे नहीं आ पाती है। तो इसका कारण क्या है कि अर्थ सरफेस में भी कुछ पार्टिकल्स होते हैं जो उसको रोकता है, आने से रोकता है। तो कुछ को एब्जॉर्ब कर लेता है और कुछ को क्या करता है, स्कैटरिंग हो जाता है कुछ कुछ का। स्कैटरिंग क्यों होता है कि जो पार्टिकल्स रहता है वो एब्जॉर्ब कर लेता है या फिर वो वहाँ से रिफ्लेक्ट हो जाता है। तो जो रिफ्लेक्ट रेज होता है उसको हम लोग उसके बारे में पता करने के लिए सैटेलाइट का यूज करते हैं। जब सैटेलाइट नहीं होता था ओल्ड टेक्नोलॉजी में तो बैलून का यूज करते थे या रॉकेट का यूज करते थे इस रेज को हम लोग इस रेज के बारे में पता करने के लिए, क्योंकि यहाँ पर जो पार्टिकल है इससे जो रिफ्लेक्शन हुआ तो इसके बारे में भी तो हम लोग को पता करना है कि ये किस चीज़ से रिफ्लेक्ट हुआ है ये रेज। तो इसके बारे में पता करने के लिए पहले हम लोग क्या करते थे, जब टेक्नोलॉजी डेवलपमेंट नहीं हुआ था तो बैलून का या रॉकेट का यूज करते थे, लेकिन अभी सैटेलाइट का यूज कर रहे हैं। तो atmospheric window इसी टाइप से काम करता है। तो हम लोग लैंग्वेज में देखते हैं, इसके बाद फिर फिगर में देखेंगे कि atmospheric window क्या होता है। The portion of electromagnetic radiation being reflected by the earth surface cannot be used by remote sensing work. This is because of the fact that the atmosphere comprises water vapor, CO2, O3 which absorb the reflected radiation. Same वही चीज़ है कि कुछ पोर्शन जो होता है इलेक्ट्रोमैग्नेटिक एनर्जी का, वो electromagnetic radiation उसका रिफ्लेक्शन हो जाता है अर्थ सरफेस पे, और कुछ का स्कैटरिंग हो जाता है, और कुछ क्या होता है कि अर्थ सरफेस पे ना आकर के वो उधर से ही रिफ्लेक्ट कर जाता है, जो सस्पेंडेड पार्टिकल रहता है या फिर ड्रॉपलेट रहता है। ड्रॉपलेट मीन्स बोल सकते हैं कि वेपर जो रहता है या कार्बन डाइऑक्साइड रहता है या ओजोन लेयर रहता है, तो इसी से टकरा करके वो रिफ्लेक्ट होकर के रिटर्न चलाता है, अर्थ सरफेस पे नहीं आता है। लेकिन एटमॉस्फेयर से ही कुछ पार्टिकल अर्थ सरफेस पे एटमॉस्फेयर से क्रॉस करके अर्थ सरफेस पे आ जाता है। तो ये एटमॉस्फेयर में atmospheric window का वर्क करता है। इसका हम फिगर हम लोग देखेंगे। This is because of the fact that atmosphere comprises water vapour, CO2, O3 which absorb the reflected radiation. Thus they present the reaction to the scanner. The wavelength ranges for which atmosphere is transparent are called atmospheric window. तो इसी को हम लोग क्या बोलते हैं, atmospheric window बोलते हैं। तो atmospheric window कैसे वर्क करता है, यहाँ पर आप देख सकते हैं। गामा क्या है, ट्रांसमिटेंट है, और नीचे जो एक्सिस पे है, एक्स एक्सिस पे, और zero point three, zero point five, one, two, three, four, five, ten, fifteen, तो ये क्या है, वेवलेंथ है माइक्रोमीटर में। तो क्या होता है, जैसे यहाँ पर सनलाइट है और जिस जिससे इलेक्ट्रोमैग्नेटिक एनर्जी इंसिडेंट हो रहा है अर्थ सरफेस पे, और ये हमारा एटमॉस्फेयर है, और ये सब जो है ये सस्पेंडेड पार्टिकल है जितना ऊपर की तरफ उठा हुआ है। तो यहाँ से जितना भी सनलाइट आ रहा है, तो ये क्या होता है कि इस पोर्शन पे जब आता है, ये जो पोर्शन थोड़ा हाइट पे है, एल्टीट्यूड पे है, तो यहाँ से ही रिफ्लेक्ट हो करके, स्केटरिंग हो करके, एब्जॉर्ब हो करके वापस चला आता है। लेकिन यहाँ पर जो ये वाला पार्ट देख रहे हैं आप, ये वाला पोर्शन, तो सनलाइट से ये वाला एनर्जी, इंसिडेंट एनर्जी यहाँ से होकर के अर्थ सरफेस पे आ जाती है। तो ये पोर्शन जो हमारा है, इसी को हम लोग atmospheric window बोलते हैं, और ये atmospheric window के तरह वर्क करता है। ये सब जो है ये सस्पेंडेड पार्टिकल है, एयर है, गैस है, और यहाँ पर ये सब जो डाउन में है तो इसको हम लोग atmospheric window बोलते हैं। ये सब atmospheric window है। तो उम्मीद है आपको समझ में आ गया होगा कि atmospheric window क्या होता है। एक बार फिर से रिमाइंड कर देते हैं कि earth surface पे जब सनलाइट आता है तो वो एटमॉस्फेयर से होकर के आता है। तो एटमॉस्फेयर में क्या होता है कि सस्पेंडेड पार्टिकल होता है, ड्रॉपलेट्स होता है, गैस होता है। तो कुछ पार्टिकल earth surface पे ना आकर के वो कुछ टकरा करके वापस ही रिटर्न हो जाती है, कुछ का स्कैटरिंग हो जाता है, कुछ का रिफ्लेक्शन होता है, कुछ का एब्जॉर्प्शन हो जाता है। फिर भी इस कंडीशन में क्या होता है कि earth surface पे कुछ इलेक्ट्रोमैग्नेटिक रेज आ जाता है। कैसे आ जाता है? वो एटमॉस्फेयर में ही एक टाइप का विंडो होता है, वहीं से वो आसानी से आ जाता है। तो इसी को हम लोग बोलते हैं atmospheric window. तो आज के लेक्चर में इतना ही, फिर नेक्स्ट लेक्चर में न्यू टॉपिक के साथ मिलते हैं। तब तक के लिए बाय।